पुर्वत्तर रेलवे के महाप्रबंधक विनात्रिपाथी ने गुरुवार को प्रेसवारता कर कहा कि रेलवे द्वारा यात्री सुविधाओं आधार भूत संरशना के सुद्रिल करल स्टेशनों की रिमॉडलिंग, यात्रियों की संरक्षा और सुरक्षा के लिए रेलवे प्रतनेशील है। पुर्वत्तर रेलवे के महाप्रबंधग विनत्रबाठी ने बताया कि पूर्वत्तर रेलवे उज्जा सनरक्शल और जल सनसरक्शल के कुदम उठा रहा है। साथ ही रेलवे के मार्धियम से वैपारियों की सुविधाओं का ध्यान रखते हुए मालगारियों के मार्धियम से डिलेवरी किया जा रहा है इसके लिए 22 नय मालगोदाम खोले गए हैं वही 23 मालगोदाम 24 घंटे काम कर रहे हैं रेलवे डिजिटलाइजिशन की ओर भी तेजी से कदम बढ़ा रहा है रेलवे अपनी सभी करमचारियों को कोविट से बशने के लिए वैक्सिनेशन करा चुका है कोरोनकाल में रेलवे कोविट वाट तयार कर रेलवे के ही नहीं बलकि बाहर के मरीजों का इलाज किया गया साथ ही कोविट से बशने के लिए अपनाए गया प्रवाधान जैसे मास लगाना, समाजिक दूरी का पालन करना और हैंड हाईजिंग को ध्यान में रखकर व्यापक जन जागरुकता अभ्यान रेलवे स्टेशनों पर चलाया जा रहा है इस औसर पर पुर्वत्तर रेलवे के अनधिकारी मौजूद रहें इस संबन में गोरगबुर नियू से बात करते हुए पुर्वत्तर रेले के महा प्रवंधक विना त्रुपाठी ने कहा जो लंधियां हाजित की हैं उनके बारे में हैं खेतर में अत्मास रक्षा के शेतर में यात्रियों के लिए रेलवे के गरहपों के लिए जो पार किया गया है उसके संबन्ध में है तो पुषिश्क्री की भारत की प्रविति भारत की नामिक प्रविति पर कोई बहुत जादा असार नहीं है तो इसी सब चीज़ों को इपक्षा करके जैसा सी प्यारों साव में होता है कि आप सब लोगों को फॉर्मली भी इंफर्मेशन देते हैं बहुत सी इंफर्मेशन आपको बेड़ देविति रती हैं पर उनको कंसॉलिडेट करके इस तरह से आप सब को नालिज में ले आरे हम लोगों का जो एफ़र्ट है हमारे स्टाफ का ओफिसरस का उसके लिए हमने इसको कराया और उसी के तहत सबसे पहला आइटम रहे का सबसे जो मोस्ट इंपर्टन आइटम बता है तो सेफटी का इसी होता है हमेशा हम लोग जब जबी अपनी कोई भी मीटिंग शुरू करते सेफटी की उस्टी है हुँआ हम दो सेफटी की लास्ट इम हुआ होती है तो उसके तहत हम आपको यह बताना चाहते हैं कि हम लोग ने काफी कुछ ँड़म किया सबसे बड़ा अचीफमेंट को ही है कि कोई भी कॉंसी को प्राप्त करने के लिए जो मैंड लेवल क्रॉसिंग है वो हमने करीब करीब 118 मैं लेवल क्रॉसिंग जो हमारी मैंड लेवल क्रॉसिंग है लेवल कॉसिंग हैं ममें से 714 को कि हमने इंटर वाकिं कर लिया है चाहत्तों पंचानदे जो इंटर लॉक बेस हैं उनमें इस्लाइटिं बुम्स अगा दिया है स्विंपर रेडिवल हम लो मनें बॉर्ट 36.41 किलोमेटर का PPRS मसीन के पिया है और एक सबसे बड़ा है जो है जो मेकैनिकल सिंगलिं होती थी जिनके कारब कई अंसेफ चीजें भी कभी हो जाय करती थी आज की डेड में अब बीजी इस्टेशन पर कोई भी मेकैनिकल सिंग अब नहीं बचा है उसी के साथ साथ पर्फार्मेंस में भी एनी रेल्वेयर ने बहुत ज्यादा होना की कि है 20-21 में एनी रेल्वेयर का पर्फार्मेंस 91.61 परसेंट था जो कि अगरा तुनीस बीस से कंपेर करेंगे तो सिरुफ 75 परसेंट का 21 में हम उससे भी अच्छा ब एक हम कुछ बहुत सा इसको यह बहुत सा काम भी कर रहे हैं हम लोग ने 181 TKM की सेक्शनली स्पीड पर आई है 106 TKM जो है वो पस्पार्टर ऑफिकिस बाइस जिसमें से किये गाए है लूप लाइन की स्पीड 15 से 30 हम काफी ख्यान से और बहुत तेजी से कर रहे हैं वी सिक्षन का रूप लाइन की स्पीड 15 से 30 किलो मीटर भाई जाए है अजिक्षं कि अभाई एन आ seven a day आता था उस टाहलाि को भी पचानी की कूशिश कर रहे हैं कि अब सिग्विल ट्रेक्शन से ही 50 इंजें से गड़ारी जा रही है तो एलेक्षिक इंजन से जाए 10 चैंज करनी की जबंधना पारा हो तो मतलब energy saving भी देती है, environment के लिए इंप्रूवमेंट है, plus हम लोगोंने जो investment किया electrification कर उसका डिटाब देती है, साथ पे punctuality performance भी इंप्रूप परती है, वकाद electric train की जिन लिए इवरेजी स्पीट भी higher होती है, तो उसको भी किया है, और एक bypass line मत्वी की कोल के बच्च में construct ह इस साल काम पूरा हो जाएगा, उसके कारण भी जो बंटनी पे engine reversal ठेर सारा होता था, वो सारा अफ्दान हो जाएगा, तो उससे भी punctuality में further improvement होगा, इसी के साथ passenger amenities में भी काम हम बहुत ज्यादा कर रहे हैं, पच्चेस देफटर, चौवीस escalator commission किया है, हमने different important restrictions पे जहां पर जो हमारी मापदन्द है, उस मापदन्द के हिसाफ से जहां जहां लिफ्ट और इसके लिए कारण होने चाहिए, वो almost अब जगे लग गए है, जो लिफ्ट खलीदाबाद में और जो लिफ्ट बस्ती में अभी recently commission होई है, FOB गरदर हमने launch कर दिये हैं, घुलनपुर और ह स्टेशन पर एक नया FOB एफना railway station पर बनाया गया है, हाई डेविल प्लेफार्म चैनवा, मुहंदाबाद, बंकटा और विट्गोई railway station पर, दोसवाइक सथ वाटर पूलर लगाए हैं, पुल अठासी railway station पर, और जितने station अभी आर में, वाई-फाई फसिलिटी के लिए करें बनायल यह इन टाइटेशन पर अब फ्री वाई-फाई की फसिलिटी अविलेबिल है, अभी आर में सिस्टम-डूर गादीया है, यह सब दोसवाइक सप्सिंजर के लिए काफी इंपर्टेंट आइटम्स है, इलेक्रोणिक ट्रेंट इंडिकेशन इस लिए बोर सप्त इस्टेशन पर लगा दिया है जो कि NTS के साथ इंटीग्रेटेड है मतलब कि एक रियल-time टाइमिन उसमें NTS में एंट्री होती है वह रियल-time information वोर्ज पर दिखाई जेगा कोज गाइडन सिस्टम भी तीस स्टेशन पर लगा दिया गया है कोज गाइडन सिस्टम में कुछ ICM और LHP को लेकर के प्राब्लम कुछ थी कि एकार जब LHP आती थी तो उसका इंडिकेशन एक दम साही नहीं रहता था वह भी मौडिकेशन एंडियां में कुछ कई लिया है इसके कराण अब वह समस्या का भी समधान हो गया है और भी सब्चेकर कर दिया जाएगा LHP कोचर्स जो कि हाली स्टीड कोचर्स हैं और सेफ कोचर्स हैं LHP कोचर्स पी सबसे बड़ी विशेष्टा जी है कि अब कहीं किसी बगवान में करें किसी भी साथिगी में बाग होते हैं तो परसिंजर्स का नुक्सान नहीं होता है उनमें वह ऐसे कोच बने हो हैं कि परसिंजर्स पर असार नहीं पड़ेगा तो 34 पेयर करें हमारी अलड़ी LHP कोचर्स पे चल रही हैं और सारी ट्रेंस क्लाइंड हैं कि दीड़े-दीड़े LHP के करणवार्ट हो जाएंगी आरोबी भी बनाए हैं हमने आरोबी जूर इकिस में कमिशन किये हैं और एक आरोबी पहले से कमिशन हो चुका है पसेंजर की एक रेलवे से मनाया हूआ जो डिलोगल कर रहे होते हैं यह विलोग रेल बेता हैं घुर शंद्रेंग करशंडंत वर्य की दानिन enfrent को प्रकरेंग कि दानिंड़ आज मेया इंड़ म zeker सबसे सारी इंडिया रिष्टिती में सबसे बेहता रिष्टिती में है और हम लोग 10 मिनट से कम में पासिया की समस्याओं का समाधान करके और उनको वापस फीड़ाइब भी दे देते हैं और इस समय अधम अधिकी परफार्मेंस का जो रहलेवे की परफार्मेंस होती है उसकी ग्रीदिंग भी पैसे लोग ही करते हैं वही फीड़ाइब जयते हैं तो उसमे भी अनी रहलेवे को आधमोस्ट अबहर देवे की ग्रेडिंग एक्सिलेंट की नहीं है इंफरा स्ट्रक्टर पर बहुत घर सारा आप आपपको पता ही होगा पहले एक रेल ये गल्फेर तो छोटी राइन की रेलवेर कही जाती थी पर आज वेल्फेर पाउज हों चोटी राइन राइन रेल्फेर बच्टी नहीं है, गेश करनोजन करके शाधांपूर मादन रेलवेर का आप इस्टेशन था तो दूसरी रेलवेर में जाकर के भी एडी रेलवेर ने काम किया है और अब पिलिवित से शाधांपूर पूरी तरक से ठनेक्ट हो गया है अब इसका एड़ोंटेग पसीजर को आइस वेल आइस बू दूसरी रेलवेर ने जाकर के एडी रेलवेर ने काम किया और इस चीज को संभव बनाया है ऐसी डब्लिंग और यार्टु गातीपूर बल्ज़ा टू फेखना और कछवा टू ग्यानपूर की भी कमिशनिंगी इस इकिस में हुई है इस बेंगे डिफेंट प्रोजेक्ट जो और चंग हैं और जो टागेट हैं इकिस बाइस में उस्शापूर पर सिंदी की डबलिंग आठ है वो शिटापूर गुर्वल का उसकी डबलिंग 10 साल हम पूरी कर देंगे ऐसे ही पैंतिपूर और गुर्वल का डबलिंग कम्रीट मनावर डाली गेंच की डबलीन कंप्लीट करेंगे शात्वाव वलिया की डबलीन कंप्लीट होगी देखना करेंगी तुन्पूर और यहार मुफ्ति है और भांकी की कोल का जो बाइपास लाइन हो तो रहा है और ट्रैक्शन चेंज आपको पता ही है कि इले डीजल से हम लोग सब एनी रिल्वे आज की डिल्वेट में तरीक करीं 75% इल्ट्रिफाइट रिल्वे हो चुकी है और अबिले साल तक हो सकता है 95% करीं इल्ट्रिफिकेशन हो जाएगा जाएगा तो उसके तहप भी आप ट्रैक्शन चेंज में भी बहुत से इंग्रूव हो गई है लोकोषेट गूंदा को टोटल इलेक्रिक लोकोषेट में कर रहे है अब है अब है और हों कि टेक्माल्जी इल्ठी लोको की इफरेंट है इंड वीजलोको की इफरेंट है पर हमने सारे में आद्मी ट्रैंड कर दीया है वोही सबागी उस पिछित लोकुमोटिवह विंतरि आ langt vagy cop YES वेने में और बोश के लोकुमटिवहowania रोले ढूपरेयुन स्पास्ट से ज़्चितलर टाल को कर दिआ है अभी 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 जो यह ए को मेर्धेक irrit umm कर को में अबन आ pfalag को का है और जो ये कर्विशनल लोको, डबलोपी 4 लोकोज है, वो पसिलिया लोकोज है, ये हाई 3 पसिलिया लोकोज है, ये सब 140 kmph के लिए fit लोको हैं, तो हम लोपी साही 130 की गाड़ियां चलाने वाले लोको हैं, आज की जड़ में हम भी लोको प्रवाइब कर रहे हैं, एंटी ज़ आज की जड़ में हम 140 kmph की गाड़ियां चलाने वाले लोकोज हैं, तो और इलेक्रिकेशन के साथ साथ जो गाड़ियों में ट्रेम, जो लाइटिं, लाइटिं, लाइटिं लाइटिं होती थी, एसी होता था, ये सब भी बीजी से चला करता था, तो डीजल जनेरेटर, लोकोजिए के साथ सेी चला देशर गाड़ियों में की आख कई, लाइटिजластो फीका का भी लोकोमोटिफ करें चला है, उससरा जाहिए के सा बिजल निक्सान करता है, तो डीजला बीजल के सेल करा समक है, आपको अ तो वो दोनों चीज से बच करके हम नहीं तरह रहें जा रहें। इलेक्रिफिकेशन भी हमने बहुत जादा उसको जोड़ार करके किया रहें। पिछले साल 2021 में हमने 561.36 km का इलेक्रिफिकेशन थिया जो कि इंडियम रेलवेज में इसेंड प्लेस पर था। तो एनी रेलवेज डेस्पाइट की छोटी रेलवेज है, इसके बाद भी हम नंबर दू के थे इलेक्रिफिकेशन में और हमारे रहर नंबर बन में बहुत ज्यादा आंकर नहीं था। तो हम नंबर बन भी हो सकते थे तो इतना ज्यादा उसमें काम हिया। तो कि जो यह पात्सवा एकसट रूट किलोमेटर होने किया वो टारगेट से करीब करीब 15% ज्यादा था। और एनी रेलवे का तो हाइस वेवर था था। और इसमें यह भी बता दें कि कई एजेंसी करती हैं पर इसमें धेल सारा पार्ट खुद एनी रेलवे के और इसमें किया था। और रेलवे का जोड़ा जा तो रेलवे का यह एक्ट्रिकेशन था वह आईस पारेंगे ने जो झीए था था तो बहुत बीनिम्म साधन के साथ मिनिम्म मावी शीर और मिनिम्म सुपर्वाइस के साथ यह वर्क किया गया था। और NER अल्रटी बताए चुकिए 75 परसें तक हो गया है 2021 के निये भी planning है करीब करीब 723 रूट किलोमेंटर रिट्रिफिकेशन करने की और यह सारा काम हो जाएगा तो अल्मॉस्ट, more than 95% NER रिट्रिफाई हो जाएगी और यह काम इस साल सारे के सारे पूरे हो जाएगे इनकी progress है, target है, वो सब कुछ target के हिसाफ से चल रहे हैं वो सब पूरे हो जाएगे और नई ट्रेनों का अगर रिजंप्शन देखें पोस्ट-पोस्ट को इस हतम होने के बाद तो टोटल ओरिजिनेटिंग ट्रेन हमारी 116 चल रहे हैं जो की 92% हो चुकी है, pre-COVID time के टोटल पसिंजर ट्रेन जो अभी चल रहे हैं वो 42 चल रहे हैं और जी में पासिंग ट्रेन तोटल जो नमबर हाँ पासिंग ट्रेन चल रहे हैं वो पारी 42 पेर हैं वो पासिंग कर सकते हो की काफी एक ट्रेने चल रहे हैं अनियार की ट्रेन लगता था एक पीछे लगता था जो पावर जेड़ेटर कार लगती था तो एक जेड़ेटर कार को पीछे से हटा लिया गया है और उसकी जेगर पे लसलाडी कोच लगा की में जाये हैं जिसमें की 31 सीटी कपेस्टी पीए तो 31 लोग और उसमें ट्रावल कर सकते हैं चार निट्रिक्टर लगेज काइट पेस्पेस दिया गए विलेगे उसमें उतना लोड भी जा सकता है ऐसे हमारी मुद्री स्पेर ट्रेंट्स में लगाया जाती हुगा है जो बादियां चोटी पे चल रही है उनमें ग्राइबिल्टी हम सारे के सारे LRD कोच लगा देगे और इतनी एटीशनल सीखिंग कपेस्टी चमिलेट हो जागी प्राइबिल्टी प्लस पूट्स काई कटश्टी है जाएगी और अन्रिजर्व ट्रेंस में हम लोग जब सेकेंड वे के आगी के पाईदे थर्टीश स्पेर आफ पसिंजर ट्रेंट हम चलांगे लगाए जाए बट जो सेकेंड वे वाही ही तो उसमें हमें अवर टीम पेयर आफ नई अन्रिजर्व ट्रेंट अंसो हमने इंट्रूस को दिन है और अगर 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 विटीश पात रहा तो हम गैजरी नॉर्मल्सी की करप आने की कोशिए करेंगे लिगुसे मेर अरो बट अगर जागर अगर व जागाए अगर थर्रीग अगर्व्स में गहीए जर बीस इकेस में 0.39 मिलियन तन थी, इकेस बाइस में 0.89 मिलियन तन थी, जो कि करिए 128% जाता है पिछले साल से, और बीस इकेस में भी हमने 19-20 से कहीं जाता थी, जर बेस्पाइट कोईट की इतनी भी प्रॉबम है, और तो डिफरेंट कमोडिटी में है, फूर रेंड बिस में इन कॉच्छ बनाइं जिसमें एनि रेंटी में सबसे जाता है ऑनिजी कोच्छ बनाएं, केंड जो कोचेग PAUL कोच्छ बम्राइब करूब noise अब हम नौतर्मा से बक्षी का तालाब से इन सबसे इनको सब्सक्राइब कर रहे हैं और अब यह जो वागन्स हैं इनको हम अब FNCG प्रॉडक्ट को भी लोड करने के यह यूज कर रहे हैं अब हमें तो ती मिन पाइले ही मैगी लोड करके लिटातार से करें हमें 16 लाग इग्जेक्टि राइगों और 16 लाग से 20 लाग के करें हम लोगों कोस का रेवनी भी दिला था और यह भी है कि यह जो एनको अधी वागन्स है इनकी स्पीड भी 110 एंप्रेज के लिए पर्मिटे लोडिंग फ्रेट लोडिंग बहुत ज्यादा हो गई है पिछले सालों के कंपरिजन में करीब करीब 123 परसेंट है हमारी ट्रेन की पंक्चुल्टी काफी बोर्ड का टार्गेट नॉर्मली 95% का रहता है हम इस समय 96% 95% की पंक्चुल्टी अचीव कर रहे हैं हमने बहुत सा इंफ्राइस्ट्रक्चर का वर्क किया है हमने बहुत सारा स्पीड रेजिंग का वर्क किया है हमने बहुत सारा पसेंजर एमनिटीज का वर्क किया है वो सारे काम पिछले एक सालों में बहुत ज्यादा हमने किये और वह भी कोईड के दौरान किये और उसमें भी आप लोग जो ऐसा कि कहा जा रहा है कि बच्चों के लिए समस्या हो सकती है तो उसके लिए हम अलड़ी एक पीडियाट्रिक वार्ड बना रहे हैं जिसमें करीब अठारा बेट का अरेंजमेंट कर रहे हैं वो कोईट से गीन करने के लिए वैक्सिनेशन बहुत बड़ा हतियार माना जा रहा है थार्ड वेव से बचने के लिए तो वैक्सिनेशन पर हमारा पूरा जोर है हमारे करीब 93-94 परसेंट एम्लॉईज का वैक्सिनेशन हो चुका है और जो सेकेंड डोस है उसका जब भी ड्यू बनेंगा तो उसके हिसाब से सेकेंड डोस भी हम उनको कंप्लीट करवा देंगे तो वैक्सिनेशन पर पूरा ध्यान है हस्पिटल में जितनी फैसिल्टी जन्रेट कर सकते हैं उस पर ध्यान है हम अपने हर हस्पिटल में हर जगा गोरगपूर लखनाव बनारा सिज्जत नगर सब जगा ऑक्सिजन प्ल कि स्थिती होगी उस हिसाब से हमको वैरियेविल एक्शन करते रहना पड़ेगा ऐसा नहीं है कि आज हम कुछ डिसाइड कर लें और कल फिर ना मतलब उतना ही करें तो जैसी स्थिती होगी उस हिसाब से हम बिल्कुल लाइव काम करते रहेंगे पर अभी हम सब को इस्टेश उसको भूले नहीं उसको याद रखें और उसके हिसाब से जो काम करना करते रहें देखे ट्रेनों के अंदर इसलिए सारी ट्रेंस रिजर्व कंडिशन में चलाई जा रही हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग को जितना हम फॉलो कर सकते हैं उसको फॉलो कर सके हैं इसलिए इस पे पेंसिंग और मास्किंग को फॉलो करें